Hello everyone, welcome to my channel. आज हम इस क्यूट सी baby frock की कटिंग और stitching करेंगे। इस फ्रॉक की कटिंग के लिए मैंने यहाँ पे एक मीटर कपड़ा लिया है। इसमें से हम पहले अपने बॉडीज़ का पार्ट निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने बॉडीज़ का पार्ट निकाल लिया है। इसमें फ्रंट और बैक बॉडीज़ रहेंगी। तो ये कपड़ा फोर फोल्ड है और इसकी लंबाई है यहाँ पे बॉडीज़ की इलेवन इंचेस। इसके बाद ऊपर वाली साइड से हम तीरे का निशान लगाएंगे। तो तीरा मैंने यहाँ रखा है छः इंच और गले की चौड़ाई का निशान यहाँ से लगाएंगे सवा दो इंच और यहाँ से हम अपनी कंधी डाउन करेंगे आधा इंच। अब इसके बाद यहाँ से नीचे हम आर्म होल का निशान लगाएंगे साढ़े पाँच इंच पे और इसको हम स्ट्रेट जॉइन कर लेंगे ऊपर तक। अब बंद वाली साइड से हम चेस्ट का निशान लगाएंगे सेवन इंचेस पे और एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई के लिए। अब ऊपर से दस इंच पे निशान लगाएंगे कमर के लिए। कमर है सिक्स पॉइंट फाइव इंच और उसमें एक इंच हम ऐड करेंगे सिलाई के लिए। और अब हम इन निशानों को मिला देंगे यहाँ से। अब यहाँ से हम अपनी कमर की शेप दे देंगे। इसके बाद हम गले की लंबाई का निशान लगाएंगे तीन इंच। यहाँ पे मैंने फ्रंट और बैक दोनों की लंबाई तीन इंच ही रखी है। तो यहाँ से हम गले की ऐसे शेप देंगे। इसके बाद अब हम आर्म होल की शेप देंगे यहाँ से एक इंच पे। तो ये हमारा बैक आर्म होल रहेगा। फ्रंट आर्म होल के लिए यहाँ से हम आधा इंच पे निशान लगाएंगे और इसको नीचे स्ट्रेट कर लेंगे। तो यहाँ से हम देंगे फ्रंट आर्म होल की शेप। तो अब इन निशानों पे हम कटिंग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने इन निशानों पे कटिंग कर ली है। इसके बाद हम बैक का पार्ट अलग कर लेंगे बीच में से और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। बचे हुए कपड़े से फ्रंट और बैक के लिए दो पीस निकाल लेंगे। यहाँ मैंने घेरे की लंबाई रखी है पंद्रह इंच और इसकी चौड़ाई है चालीस इंच। तो इसके बाद इसके नीचे हम एक और फ्रिल अटैच करेंगे। तो फ्रिल की यहाँ पे मैंने लंबाई ली है पाँच इंच और इसकी चौड़ाई घेरे से ज़्यादा रहेगी। ये पीसेस कुछ इस तरह से फ्रॉक में अटैच होंगे। ये घेरे वाला पार्ट है और नीचे ये फ्रिल लगेगी यहाँ पे। अब इसके बाद मैंने और ये पट्टियाँ काट ली हैं गले और आर्म होल की फिनिशिंग के लिए। इसके सेंटर में हम बेल्ट अटैच करेंगे। तो यहाँ बेल्ट के लिए मैंने चार इंच चौड़ी पट्टी ली है और इसकी लंबाई मैंने सवा मीटर रखी है। तो बेल्ट की फिनिशिंग के लिए यहाँ से स्टार्टिंग से और एंड पॉइंट से हम तिरछा सिलाई करेंगे, जैसा निशान लगाया गया है वैसे। इसके बाद हम सीधा स्टिच लगाएंगे। तो सीधा स्टिच लगाते टाइम दो इंच तक हम ये पार्ट खुला रहने देंगे इसको सीधी तरफ पलटने के लिए, और इसके लास्ट पॉइंट से भी हम इसको तिरछा सिलाई करेंगे। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा उसको हम कट कर लेंगे और जो दो इंच तक खुला पार्ट छोड़ा था वहाँ से हम बेल्ट को सीधा कर लेंगे और प्रेस कर लेंगे।
इसके बाद हम बैक पार्ट पे वी शेप का कट लगाने के लिए एक पट्टी लेंगे, जिसकी लंबाई और चौड़ाई चार इंच है। इसको हम बैक पार्ट पे रखेंगे। इसको बैक पार्ट के सीधी तरफ़ से लगाना शुरू करेंगे। तो इस पट्टी को हम एग्जैक्ट सेंटर में रखेंगे और वी शेप में सिलाई लगाएँगे। ये सिलाई ज़्यादा चौड़ी नहीं लगनी चाहिए, चौड़ाई आधा इंच से कम ही रहनी चाहिए। तो देखिए हमने स्टिच ऊपर तक कंप्लीट कर लिया है। अब इसको हम सेंटर में से कट लगाएँगे और पट्टी को हम कट लगाने के बाद उल्टी तरफ पलट लेंगे। पट्टी को पलटने के बाद जो हमारा बैक पैनल है वो ऊपर से कुछ ऐसा दिखेगा और ये वी कट ऐसा आएगा यहाँ से। यहाँ हम बटन और लूप लगाएंगे। इसके बाद हम घेरे वाला पार्ट लेंगे और उसको सेंटर में से एक नोच लगा लेंगे। तो यहाँ नोच लगाने के बाद हम ऊपर वाली साइड से बड़े टांके की सिलाई लगाएंगे और इसका जो धागा है उसको खींच के हम चुनटे डाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने चुनटें डाल दी हैं। अब इसके बाद इस पे हम बॉडीस अटैच करेंगे। तो बॉडीज़ का सेंटर और इसका सेंटर मैच करते हुए हम सिलाई लगाएंगे। इस फ्रॉक की मेज़रमेंट्स आठ से दस साल तक के बच्चे की हैं। आप अपने अकॉर्डिंग लेंथ को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आपको घेर वाले पार्ट की लेंथ ज़्यादा रखनी होगी अगर आप फ्रॉक लंबी चाहते हैं, क्योंकि इस एज के बच्चों की जो बॉडीज़ लेंथ है वो 11 इंचेस ही रखते हैं हम कटिंग में। ये सिलाई लगाने के बाद हमारा घेरा और बॉडीस अटैच हो चुके हैं यहाँ से। अब इसके नीचे हम फ्रिल अटैच करेंगे। तो फ्रिल अटैच करने के लिए फ्रिल को नीचे से पहले डबल फोल्ड कर लेंगे, फिर इसके ऊपर भी हम बड़े टांके की सिलाई लगाएंगे और धागा खींच के चुनटें डाल देंगे। अब इस फ्रिल को हम घेरे के साथ अटैच कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे घेरे के ऊपर रख के इसको हम स्टिच कर लेंगे और स्टिच कंप्लीट करने के बाद जो एक्स्ट्रा मार्जिन है नीचे की तरफ, इसको हम ऊपर की तरफ कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई कंप्लीट करने के बाद हमारा फ्रंट पैनल रेडी हो चुका है। तो देखिए ये देखने में कुछ ऐसा दिखेगा। अब इसके बाद हम बैक पैनल भी ऐसे ही रेडी कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे फ्रंट और बैक पैनल रेडी करने के बाद ऊपर मैंने तीरे की सिलाई भी लगा दी है। अब हम नेक की फिनिशिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ओरेप पट्टी ली है। इसको we cut से हम लगाना शुरू करेंगे। पट्टी को हम आधा इंच बाहर की तरफ छोड़ेंगे और यहाँ से स्टिच कंप्लीट कर लेंगे हम पूरे राउंड में। तो देखिए यहाँ पे मैंने पूरे राउंड में स्टिच कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हम लगाएंगे हल्के हल्के कट्स यहाँ अंदर वाली साइड पे, ताकि पट्टी इजीली अंदर की तरफ पलट जाए। तो देखिए यहाँ पे कट लगा लिए हैं मैंने। अब हम पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो पहले ऐसे, फिर ऊपर से फोल्ड करते हुए हम इसको ऊपर से स्टिच लगाएंगे।
ये स्टिच हम और एक पट्टी पे लगाते हुए पूरे राउंड में कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने पूरा स्टिच कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद जो अंदर की तरफ एक्स्ट्रा मार्जिन रहेगा उसको हम कट कर लेंगे और जो पट्टी है उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे आप हैंड स्टिच भी कर सकते हैं या फिर ऊपर से सिलाई भी लगा सकते हैं। इसी तरह और एक पट्टी से हम आर्म होल भी कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे बेल्ट अटैच करेंगे। तो बेल्ट अटैच करने के लिए सेंटर से मैंने एक इंच ऊपर निशान लगाया है। बेल्ट हमारी यहाँ से लेके दूसरी तरफ तक अटैच होगी। ये कमर की मार्किंग्स हैं हमारी। तो देखिए बेल्ट का सेंटर हम इस सेंटर से मैच करेंगे और ऊपर से हम स्टिच लगा लेंगे। बेल्ट को हम बिल्कुल उन्हीं मार्किंग पे अटैच करेंगे जो हमने लगाई हैं, ताकि ये फिटिंग की सिलाई में ना आए। तो देखिए यहाँ से शुरू करते हुए मैंने पूरा स्टिच कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद हम बेल्ट को अंदर की तरफ रखेंगे और यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। फिटिंग की सिलाई हम नीचे फ्रिल तक लगाएंगे। तो ये सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे मैंने एक डोरी ली है जो हमने we cut बनाया था, इसको वहाँ पे अटैच करके हम अपनी फ्रॉक कंप्लीट कर लेंगे। बटन और लूप लगाने के बाद यहाँ हमारी फ्रॉक रेडी हो चुकी है। Thanks for watching.